मैं कुश ठाकुर आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर हम आपको बताने जा रहे हैं दोस्तों। फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस रिलीज किए हैं डिपार्टमेंट ने AIS के रिगार्डिंग। AIS क्या होता है दोस्तों, आप लोगों के लिए जानना क्यों जरूरी है, क्योंकि आपका रिटर्न फाइलिंग का ड्यू डेट थर्टी फर्स्ट जुलाई है दोस्तों, और अगर आपने रिटर्न फाइल कर लिया है या करने जा रहे हैं तो AIS को देखना आपको बहुत जरूरी है, क्योंकि ये एक ANNUAL INFORMATION STATEMENT है। इसकी फुल फॉर्म है ANNUAL INFORMATION STATEMENT, और इसे देखना आपके लिए इसलिए जरूरी है क्योंकि अगर इसे देखे बिना आपने रिटर्न फाइल किया तो हो सकता है INCOME TAX का नोटिस आप तक पहुंचे, क्योंकि कई सारी इंफॉर्मेशन इसके अंदर आती है। इसमें काफी सारे फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस के अंदर काफी सारे जो मन में डाउट्स आते हैं उनको क्लियर किया गया है। तो आइए इस वीडियो की तरफ बढ़ते हैं और जानते हैं कि वो कौन से डाउट्स हैं जिनको FAQs के द्वारा क्लियर किया गया है। तो दोस्तों उससे पहले चैनल को एक बार शेयर भी कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिए और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक इसे पहुंचाइए दोस्तों। अपना प्यार बनाए रखिए। बढ़ते हैं आगे की तरफ। तो दोस्तों सबसे पहला सवाल कि ANNUAL INFORMATION STATEMENT है क्या, What is annual information statement? तो दोस्तों ANNUAL INFORMATION STATEMENT शॉर्ट में अगर कहें, it's a comprehensive view of information for a tax payer displayed in form 26AS। तो दोस्तों अगर आप आईटीआर फाइल करते हैं तो आपने कहीं ना कहीं 26AS का नाम जरूर सुना होगा, जिसमें टीडीएस जो भी आपका कटा होता है तो उसकी इंफॉर्मेशन होती है और भी कई इंफॉर्मेशन होती है, तो उसका एक कॉम्प्रिहेंसिव व्यू आपको देता है AIS। So that is annual information statement. अगला सवाल है दोस्तों कि ऑब्जेक्टिव क्या है, आखिरकार ऑब्जेक्टिव क्या है, क्योंकि 26AS तो पहले से था, बट AIS का ऑब्जेक्टिव क्या है। तो AIS का ऑब्जेक्टिव ये है दोस्तों, display complete information to the tax payer with a facility to capture online feedback. ये एक बहुत ही बेहतरीन फैसिलिटी इसके अंदर आई है दोस्तों कि आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन तो देता ही देता है टैक्स पेयर से रिलेटेड, साथ में आपको फैसिलिटी देता है ताकि आप उस पर फीडबैक दे सके। अगर आपको लगता है फॉर एग्जाम्पल कि टीडीएस कम कटा है या फिर किसी अलग हेड में होना चाहिए, या फिर आपको लगता है कि कहीं पर कोई और इशू है, मिस स्टेटमेंट है, तो उसके लिए आप फीडबैक दे सकते हैं। तो ये एक व्यवस्था इसमें करी गई है। इसके अलावा it promotes the voluntary compliance and enable the seamless pre filing of return. तो दोस्तों जब आप रिटर्न फाइलिंग करते हैं तो उससे पहले प्री फाइलिंग में ये काफी हेल्प करती है। इसमें जो इंफॉर्मेशन आता है वो काफी हद तक आपका अपडेट हो जाता है आपके आईटीआर फॉर्म्स के अंदर। तो वॉलंटरी कंप्लायंस को भी ये बढ़ाता है। लोग अपनी AIS रेगुलर बेसिस पर चेक कर सकते हैं और देख सकते हैं कि कहीं पर कमी तो नहीं आ रही है, तो उनको चेक कर सकते हैं और वॉलंटरी कंप्लायंस को पूरा कर सकते हैं।
और इस तरीके से ये डिटर करता है नॉन कंप्लायंस। तो ये बड़े इसके इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव्स हैं। इसके बाद हम बात करेंगे दोस्तों कि how can I view the ANNUAL INFORMATION STATEMENT। जी हाँ, अगला सवाल जो है वो बहुत जरूरी है, एक आम आदमी के लिए भी जानना जरूरी है दोस्तों कि ANNUAL INFORMATION STATEMENT वो कैसे व्यू करे। तो इसके लिए सबसे पहले you can access the ANNUAL INFORMATION STATEMENT functionality by following mention steps. तो कौन-कौन से स्टेप्स है? सबसे पहले तो आप लॉगिन करिए दोस्तों, आ, ये INCOME TAX की साइट है, उस पर आप जाइए, सबसे पहले लॉगिन करिए। लॉगिन करने के बाद आपका दूसरा स्टेप ये है कि AIS जो सर्विसेज मेन्यू टैब आएगा, जब आप लॉगिन करेंगे तो सर्विसेज के अंदर AIS करके टैब होगा, उस पर आपने आ, क्लिक करना है। उस पर जब आप क्लिक करेंगे तो उसके बाद आपका वो होम पेज पे खुल जाएगा AIS का टैब, और उसमें आपको सिलेक्ट करना है जोन से फाइनेंशियल ईयर को आपको व्यू करना है, और उसमें AIS का टाइटल भी दिखेगा आपको ANNUAL INFORMATION STATEMENT से रिलेटेड, तो उस पर आपको क्लिक करना है। वो आप क्लिक करेंगे तो वो ओपन हो जाएगा। तो ये पूरा प्रोसेस है AIS को ओपन करने का, तो ये आपने ध्यान से फॉलो करना है और रेगुलर चेक करना है। जरूर चेक करिएगा दोस्तों, चेक करके बताइएगा अगर कहीं दिक्कत आती है तो डिस्क्रिप्शन में नंबर दूँगा दोस्तों, you can call और आपकी AIS की कंप्लीट इंफॉर्मेशन हम भी आपको दे सकते हैं। ठीक है, तो अभी आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला एक सवाल है कि what are the components of ANNUAL INFORMATION STATEMENT। आखिर AIS के अंदर कंपोनेंट्स क्या क्या है, क्या क्या वो शो करेगा। तो दोस्तों हम जानते हैं कि इसमें क्या क्या आएगा। तो ये बेसिकली दो पार्ट्स में डिवाइडेड है, क्वाइट सिमिलर जैसे आप बात करते हैं ना फॉर्म 16 में पार्ट ए पार्ट बी सुना होगा आपने कई बार, जिन लोगों को आता है फॉर्म 16 फॉर्म 16 ए, तो वैसे ही इसमें भी पार्ट ए और पार्ट बी है। पार्ट ए के अंदर it displays the general information pertaining to you including PAN, mask Aadhaar number, name of the taxpayer, date of birth, incorporation, formation, mobile number, email address of and address of the taxpayer. तो ये जनरल इंफॉर्मेशन जो है उस वो पार्ट ए में डिस्प्ले करता है। वहीं हम पार्ट बी की बात करें तो इसमें काफी डिटेल्ड और काफी सारी इंफॉर्मेशन होती है, जैसे for example TDS and TCS information, information related to tax deducted, collected at source is displayed here. The information code of the TDS or TCS, information description and information value is clearly shown here. तो TDS की कंप्लीट इंफॉर्मेशन पार्ट बी में रहती है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो SFT की भी इंफॉर्मेशन रहती है। Under this head information received from reporting entities under statement of financial transaction SFT is displayed. The SFT code, information description and information value is made available. तो इसकी भी कंप्लीट इंफॉर्मेशन रहती है दोस्तों। इसके अलावा पेमेंट ऑफ टैक्सेस हेड रहता है इसके अंदर, पार्ट बी के अंदर, उसमें जो भी आपकी टैक्सेस किस डिफरेंट हेड्स में हुई है उन सभी की डिटेल्ड डिस्क्रिप्शन रहता है। एडवांस टैक्स है, सेल्फ असेसमेंट टैक्स है, वो क्लियरली यहाँ पे शो किया जाता है। इसके अलावा डिमांड और REfund का भी एक टैब होता है दोस्तों, इसमें वो आपको शो करेगा। You will be able to view the details of the demand raised and refund initiated.
इसमें असेसमेंट ईयर और अमाउंट ये भी दिखाया जाएगा, ठीक है। तो details related to demand will be release soon. इसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करें तो अदर इंफॉर्मेशन में details of the information received from other persons such as data pertaining to annexure 2, salary, interest on refund, outward foreign remittances, purchase of foreign currency etcetera display. तो दोस्तों काफी सारी जो इंफॉर्मेशन है जहां पे भी आपका पैन यूज हो रहा है, आधार यूज हो रहा है, तो वो डिटेल्स यहां पर आएंगी जरूर। इसके अलावा एक सवाल उठता है कि दोस्तों कौन कौन से फॉर्मेट्स हैं जिसमें हम AIS को डाउनलोड कर सकते हैं, सवाल ये भी उठता है। तो दोस्तों you can download the annual information statement in PDF, JSON file, CSV file formats. तो ये इन सभी फॉर्मेट्स में डाउनलोड किया जा सकता है। इसमें आप कमेंट्स ऐड करके, मॉडिफाई करके, जो हमने अभी अब थोड़ी देर पहले आपको बताया था उसको फीडबैक के रूप में आप दोबारा से अपलोड भी कर सकते हैं। तो ये भी इसमें फैसिलिटी अवेलेबल रहेगी। इसके बाद जैसा कि अभी मैंने बताया, how do I submit feedback on the information, कैसे आप सबमिट करेंगे? तो you can submit the feedback on active information displayed under TDS, TCS, SFT information और other information by following below mention steps. तो ये स्टेप्स हैं। सबसे पहले ऑप्शनल बटन जो मेंशन रहेगा in feedback column for relevant information, उस पर आपने क्लिक करना है। उसके बाद you will be directed to at the feedback screen, choose the relevant feedback option and enter the feedback details. जैसे भी आपका फीडबैक है वो आप उसके अंदर डालेंगे। उसके बाद में आप, आपने क्या करना है, सबमिट कर देना है फीडबैक को। तो यहाँ पे आपका सबमिट हो जाएगा। लेकिन उसके बाद सवाल यह है कि what will happen once I submit the feedback. जब आप सबमिट कर देते हैं फीडबैक को तो उसके बाद क्या होगा? तो दोस्तों उसके बाद upon successful submission of feedback on AIS information, the feedback will be displayed with the information and the modified value of the information will also be visible with the reported value. The activity history tab will also be updated and you will be able to download the acknowledgement receipt. Email and SMS confirmations for submission of feedback will also be sent. तो ये इंफॉर्मेशन दोस्तों, is there any confirmation will be received on submission of AIS? कोई कंफर्मेशन मिलेगा क्या आपको ईमेल के रूप में, मैसेज के रूप में? तो जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल मिलेगा। इसमें अगर हम देखेंगे तो yes, after successful submission of your feedback on AIS information, the activity history tab will be updated and you will be able to download the acknowledgement receipt of the same. Email and SMS confirmation for submission of feedback will also be sent. तो दोस्तों बिल्कुल ईमेल और एसएमएस कंफर्मेशन तो आपको मिलेगा। इसके बाद यह है दोस्तों कि is there any limit on the number of times I can modify a given feedback. यानी आपने एक बार फीडबैक दिया लेकिन आपको लगता है कि शायद मैंने कंप्लीट इंफॉर्मेशन नहीं दी या फिर कुछ एरर रह गई, तो क्या मैं इसको मॉडिफाई और कितनी बार कर सकता हूं? तो दोस्तों अभी कोई लिमिट नहीं है। Currently there is no limit on the number of times you can modify previously given feedbacks. आप n number of times कर सकते हैं। तो क्या जीएसटी टर्नओवर को AIS से वेरीफाई किया जा सकता है? जी हाँ दोस्तों, yes, AIS does display the information related to GST turnover and information code Okay, the same would be visible in the other information tab in AIS. तो जी हाँ दोस्तों, ये आप कर सकते हैं। आप एक चीज ध्यान रखिएगा, लास्ट डेट आपकी आईटीआर की थर्टी फर्स्ट जुलाई है इंडिविजुअल्स के लिए, तो हरी अप करिए दोस्तों। कॉन्टैक्ट नंबर हमने दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, अगर आपने हमसे फाइल करवाए तो you can contact us also, कोई हेल्प चाहिए तो वो भी हम कर सकते हैं। तो जल्दी करिए दोस्तों, AIS को जरूर ये इन्फॉर्मेशन सब तक शेयर करिए। Thanks guys, thank you for watching this and do like and subscribe and don't forget to share.